आज मैं आपके साथ जो रेसिपी शेयर कर रही हूँ वो बहुत ही हेल्दी होने वाली है, साथ ही हम इसे बहुत ही कम तेल का यूज़ कर कर बनाने वाले हैं। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ हरी मूंग की dal ka chila, जो बहुत ही हेल्दी रेसिपी है और साथ ही बहुत ही फटाफट से बनकर तैयार हो जाता है। बच्चों के टिफ़िन के लिए या फिर ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर के लिए बिल्कुल परफेक्ट रेसिपी है। एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कर कर देखिए। तो मैं इसे दो तरह से आपको बनाना बताऊंगी। मैं वर्षा भावसार, Rasoi Ghar में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए फ्रेंड्स, इस मज़ेदार से रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। लेकिन छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ली है आधा कप मूंग की दाल। ये जो मूंग की दाल है छिलके वाली है, जो हरी कलर की मूंग की दाल होती है ना, बस उसी से आज हम ये नाश्ता बनाने वाले हैं। चलिए दाल को बढ़िया से धो लेते हैं और धोने के बाद हम इसे तीन घंटे के लिए पानी में भिगो के रखेंगे। तो यहाँ पर देखिए, ये काम मैं पहले ही कर चुकी हूँ। तो दाल यहाँ पर बहुत ही बढ़िया से फूल चुकी है, साथ ही जो इसके छिलके हैं ना वो भी आपको अलग-अलग दिख रहे होंगे। चलिए दाल में से सारा पानी अलग कर लेते हैं और बस जितने छिलके इसके ऊपर हैं वही निकालेंगे। बहुत ज़्यादा हम इसे मसलते हुए छिलकों को अलग नहीं करेंगे। तो चलिए अब बारी है दाल को पीसने की। तो इसके लिए ग्राइंडिंग जार ले लेंगे और इसके अंदर हम डाल देंगे सारी दाल। अगर आपकी दाल ज़्यादा हो तो आप इसे दो बार में भी पीस सकते हो। इसी के साथ हम यहाँ पर डाल रहे हैं वन फोर्थ कप सूजी। तो सूजी कोई सी भी ले लीजिए, मोटी या बारीक। जैसे मेरे पास मोटी वाली सूजी है तो मैं इसी का यूज़ कर रही हूँ। और इसी के साथ हम इसमें डाल देते हैं एक चम्मच नमक, आधी चम्मच मैं यहाँ पर डाल रही हूँ हींग, बहुत ही बढ़िया से टेस्ट आता है इससे। और इसी के साथ हम यहाँ पर डाल देंगे थोड़ा सा पानी। तो पानी मैंने अभी यहाँ पर आधा कप ही डाला है, एक साथ बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालें। अगर आगे ज़रूरत हुई तो हम यहाँ पर और भी पानी का यूज़ कर सकते हैं। चलिए अब हम इस दाल को यहाँ पर बढ़िया से पीस लेंगे। तो बिल्कुल महीन पेस्ट इसका बनाकर यहाँ पर तैयार करना है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, दाल को मैंने बढ़िया से पीस लिया है। तो अभी मैं आपको इसकी कंसिस्टेंसी भी दिखा देती हूँ कि इसे किस तरह से रखना है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, एकदम इस तरह से धार के रूप में ये गिर रहा है और साथ ही बहुत ही फाइन पेस्ट मैंने इसका बनाया है। चलिए इसे कवर कर देते हैं और कवर कर कर कुछ देर साइड में रख देते हैं। तब तक हम यहाँ पर आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो अभी मैंने यहाँ पर एक चॉपर लिया है और चॉपर के अंदर हम डाल देते हैं थोड़ा सा प्याज, थोड़ी सी शिमला मिर्च और इसी के साथ मेरे पास यहाँ पर एक गाजर भी थी तो ये भी इसमें डाल देते हैं। और इन सभी सब्जियों को अब हम यहाँ पर चॉप कर लेंगे। तो इसके लिए मैं यहाँ पर अगारो ब्रांड के चॉपर का यूज़ कर रही हूँ। अगर आप इसे परचेस करना चाहते हो तो लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। अगर ये नहीं है तो फिर जो डोरी वाला चॉपर होता है ना, उसका भी आप यूज़ कर सकते हो, या फिर हाथ से भी बारीक बारीक सब्जियों को कट कर सकते हो। लेकिन चॉपर होता है ना तो ये काम बहुत ही आसानी से हो जाता है।
तो अब गैस चालू करके गैस पर एक पैन रखा है, इसके अंदर डाल देते हैं एक छोटी चम्मच तेल और इसी तेल में हम डाल देंगे ये सारी कटी हुई सब्जियाँ। अब मैंने यहाँ पर तीन हरी मिर्च ली है जिसे बिल्कुल बारीक काट लिया है, ये भी इसके अंदर डाल देते हैं। और चलाते हुए सब्जियों को हल्का सा हम यहाँ पर फ्राई कर लेंगे। सब्जियाँ हमें यहाँ पर बहुत ज़्यादा इस समय कुक नहीं करना है, बस हल्की सी सॉफ्ट होने लगे, इसके बाद गैस का फ्लेम हम ऑफ कर देंगे। चलिए इसके पहले हम यहाँ पर डाल देते हैं एक चम्मच नमक और आधी चम्मच मैं यहाँ पर काली मिर्च का पाउडर डाल रही हूँ। जैसा कि मैं यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर का यूज़ नहीं कर रही हूँ क्योंकि जो मैंने यहाँ पर हरी मिर्च डाली है ना वो थोड़ी सी ज़्यादा ही डाली है। यहाँ पर देखिए सब्जियों को मैंने कुछ देर चला लिया है और इसमें जो थोड़ा बहुत पानी था ना वो भी सूख चुका है। तो वैसे क्या होता है कि कई बार हम जब सब्जियों को फाइनली चॉप करते हैं ना तो उसमें से बहुत ज़्यादा पानी निकलने लगता है। अगर आपको ऐसा लगे पानी बहुत ज़्यादा है तो हाथों से निचोड़ते हुए सब्जियों को आप पैन में डालें। चलिए गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और ये जब पूरी तरह से ठंडा हो जाएगा इसके बाद हम इसे निकाल देंगे किसी मिक्सिंग बाउल में। और अब मैंने यहाँ पर लिया है सौ ग्राम पनीर। तो पनीर को भी हम इसमें कद्दूकस कर कर डाल देंगे। पनीर से बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आता है चीले का, लेकिन अगर आप पसंद नहीं करते हैं तो इसे हटा भी सकते हो। और पनीर के साथ आप यहाँ पर चीज़ भी ग्रेट करके डाल सकते हो, साथ ही आप यहाँ पर पत्ता गोभी का भी यूज़ कर सकते हो। ये देखिए पनीर को मैंने यहाँ पर कद्दूकस कर लिया है। अब एक बार इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो इस तरह का जो हरी मूंग की दाल का चीला होता है ना फ्रेंड्स, आपने शादियों में तो कई बार खाया होगा, लेकिन एक बार आप इसे घर पर भी बनाकर देखिए, बहुत ही आसानी से हम इसे बना सकते हैं और साथ ही बहुत ही टेस्टी। तो अभी इसे रख देते हैं साइड में और एक बार बैटर को चेक कर लेते हैं। तो बैटर आप देख सकते हो यहाँ पर मुझे थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है क्योंकि हमने इसे कुछ देर के लिए छोड़ा है ना, तो सूजी वगैरह भी यहाँ पर बढ़िया से फूल गई है। तो हम इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा पानी, लगभग दो से तीन छोटी चम्मच पानी ही डालेंगे। तो पानी डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इस तरह से हमें पोरिंग कंसिस्टेंसी इसकी चाहिए, बिल्कुल परफेक्ट है ये चीले बनाने के लिए। चलिए अब हम यहाँ पर चीला बनाना शुरू करते हैं। तो गैस चालू कर कर गैस पे हम यहाँ पर नॉन स्टिक पैन रखेंगे। पैन को बढ़िया से गर्म होने देते हैं। जब तक एक छोटा सा काम और कर लेते हैं। थोड़े से पानी में हम यहाँ पर आधी चम्मच नमक को बढ़िया से घोल लेंगे। इससे जो हमारे चीले हैं ना एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी बनते हैं। और तवा जैसे ही गर्म होता है इसके ऊपर हम यहाँ पर कुछ पानी के छींटे डालेंगे और एक कपड़े से सारे पानी को हम यहाँ पर बढ़िया से पोंछ देते हैं। इसके बाद हम यहाँ पर चीला बनाना शुरू करते हैं। तो बस एक एक चम्मच बैटर हम लेते जाएंगे और इसे तवे पे बढ़िया से फैलाते जाएंगे। फैलाते समय गैस का फ्लेम आप मीडियम या हाई रखिए, लो फ्लेम पे नहीं फैलाएं, नहीं तो ये बढ़िया से क्रिस्पी नहीं हो पाएगा। तो आप देख सकते हो ना फ्रेंड्स कितने अच्छे से ये फैल रहा है और एकदम हम यहाँ पर पतला सा चीला बनाकर तैयार करेंगे। और जब इसके ऊपर की सतह आपको थोड़ी सी ड्राई लगने लगे इसके बाद हम यहाँ पर डाल देंगे थोड़ा सा तेल, लगभग आधी छोटी चम्मच ही तेल हमें यहाँ पर डालना है ताकि ये बढ़िया से क्रिस्पी हो जाए।
और जैसे ही क्रिस्पी होने लगेगा ना, ये इसका जो कलर है अपने आप आपको ब्राउन सा लगने लगेगा। ये देखिए क्या बढ़िया सा इसमें कलर आया है। और इसके बाद हम इसके अंदर डाल देंगे ये जो हमने सब्जियों वाली फिलिंग बनाकर रखी थी ना, इसे चारों तरफ बढ़िया से फैला देंगे। तो थोड़ा सा ज़्यादा ही लगाएं ताकि सब्जियों का और पनीर का टेस्ट इसमें बढ़िया से आए। और इसके ऊपर डाल देते हैं बारीक कट की हुई धनिया पत्ती। तो यहाँ पर देखिए क्या कलरफुल हमारा चीला लग रहा है। बस थोड़ा सा हम इसे प्रेस कर देते हैं ताकि सब्जियाँ जो हैं इस पर बढ़िया से चिपक जाएँ। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स क्या क्रिस्पी क्रिस्पी चीला हमारा लग रहा है। चलिए अब हम इन्हें तवे पे से बाहर निकाल लेते हैं। और अभी मैं आपके साथ यहाँ पर एक और तरीका शेयर करूँगी कि अगर आप इसे पूरी तरह से क्रिस्पी रखना चाहते हो तो इसे किस तरह से रखें। चलिए इसे बाहर निकाल लेते हैं और सबसे पहले हम इसे कट कर लेंगे। आप चाहें तो इसे इस तरह से भी सर्व कर सकते हो, लेकिन इस तरह से काट कर सर्व करेंगे ना तो खाने में भी इजी रहेगा। तो बस आप इसे ब्रेकफास्ट में बनाइए या फिर दिन के समय जब छोटी मोटी भूख लगती है ना तब भी आप इसे बना सकते हो। और दाल अगर आप पहले से भिगोना भूल गए हो तो फिर गर्म पानी का यूज़ कीजिए। गर्म पानी में आपकी जो दाल है ना आधे से पौन घंटे में ही भीग कर तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स क्या कलरफुल हमारा चीला लग रहा है। चलिए इसी तरह से हम सभी को निकाल लेते हैं। तो बस जब दूसरा चीला हम बनाएंगे तो इसके बाद गरम तवे पर हम इसी तरह से नमक वाला पानी थोड़ा सा छिड़केंगे और कपड़े से बढ़िया से पोंछ लेंगे। और ये जो बैटर है बस इसे एक चम्मच भरकर हम सभी तरफ बढ़िया से फैला देंगे। तो बस जितना पतला आप इसे फैलाओगे हमारा जो चीला है उतना ही क्रिस्पी बनेगा। तो यहाँ पर देखिए बस इसी तरह से एक बार ऊपर से हम इसे बढ़िया से सिकने देते हैं और जैसे ही थोड़ा सा ड्राई होता है इसके बाद हम यहाँ पर थोड़ा सा तेल लगाएंगे। तो बहुत ही कम तेल का यूज़ कर कर ये नाश्ता बन रहा है। मान के चलिए केवल हमने यहाँ पर एक से डेढ़ चम्मच तेल का ही यूज़ किया है इसे बनाने के लिए। तेल को हम यहाँ पर बढ़िया से सभी तरफ फैला देते हैं और इसके बाद इसमें जब अच्छा सा कलर आ जाए, यहाँ पर बढ़िया से गोल्डन ब्राउन सा दिखने लगे, हम इसे बाहर निकाल लेंगे। तो अगर आप इसे प्लेन रखना चाहते हो और पूरी तरह से अगर आप इसे क्रिस्पी खाना चाहते हो तो बस इस तरह से ही इसे बनाइए। तो आप इसे चाहें तो मूंग दाल का डोसा भी कह सकते हो, एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी और बहुत ही बढ़िया, बहुत ही टेस्टी। तो ये देखिए लग रहा है ना बहुत ही बढ़िया। आप इसे ग्रीन चटनी के साथ सर्व कीजिए। तो आज की छोटी सी सिंपल सी रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइए। और अगर रेसिपी पसंद आ रही है तो मेरी इस रेसिपी को आप अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली ग्रुप में ज़रूर से शेयर कीजिए।